Hello friends, welcome to top ten one. Top ten one में आपका स्वागत है। आज हम लोग बात करने वाले हैं क्लास 10 के विज्ञान के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के बारे में, जो कि 4 नंबर और 7 नंबर में पूछे जाते हैं, अर्थात दीर्घ उत्तरीय प्रश्न के बारे में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, यदि वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें। तो देख लेते हैं आज का मोटिवेशनल क्या है। एक बात याद रखें, अगर आप स्टूडेंट हैं तो ये बहाने कभी मत बनाना। पहला, मैं नहीं कर सकता। क्या होता है कि ज़्यादातर स्टूडेंट किसी भी काम को करने से पहले ये कहते हैं कि मैं इस काम को नहीं कर सकता, ऐसा आपको नहीं करना है। दूसरा देखते हैं, घर वाले सपोर्ट नहीं करते। कुछ लोग ऐसे कहते हैं कि यार मेरे तो घर वाले सपोर्ट ही नहीं करते, मैं क्या करूं क्या ना करूं, तो यह सब बहाने नहीं बनाने हैं। फिर तीसरा जो बहुत ज़्यादा लोग बहाना करते हैं, कहते हैं यार मैं बाद में करूंगा, और तो ऐसा भी आपको बहाना नहीं करना है। ऐसा भी देखा जाता है कि बहुत से लोग कहते हैं कि यार मेरा आज मूड नहीं है इस काम को करने का, तो ये भी आपको नहीं करना है। पांचवा, कहते हैं लोग यार मेरे पास पैसे नहीं हैं, मैं पता नहीं ये कर पाऊँगा कि नहीं कर पाऊँगा, तो ऐसे बहाने भी आपको नहीं करना है। छठवां देखिए, लोग कहते हैं यार मेरे पास समय नहीं है, मैं क्या करूं, तो यह भी आपको बहाना नहीं करना है। यदि आप इन छह बहाने से बच जाते हैं तो आपको कामयाब होने से कोई नहीं रोक सकता। ठीक, तो जो भी आपके फ्रेंड हों उनको बोल दें कि TOPTENONE को ज्वाइन करना है। जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग TOPTENONE को ज्वाइन करेंगे, TOPTENONE चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, हमारी मोटिवेशनल और बढ़ती जाती है वीडियो बनाने के प्रति। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए आगे देख लेते हैं। यहाँ पे हम बात करने वाले हैं 4 से 7 अंक के प्रश्न के बारे में, जो कि आपके परीक्षा में 4 से 7 अंक का पूछा जाएगा, जो कि दीर्घ उत्तरीय होगा। इसमें हम फिजिक्स के क्लास 10 के यूपी बोर्ड एग्जाम 2023 के बारे में बात करेंगे, जो कि परीक्षा के दृष्टि से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगर आप इन प्रश्नों को कर लेते हैं तो यह मान के चलें आपके परीक्षा में एक भी प्रश्न छूटेगा नहीं। इसके पहले जितने भी वीडियो विज्ञान से हमने बनाया है उन सभी प्रश्नों को आप अच्छे से एक कॉपी पे लिख लें और उसका आंसर लिखना, देख लेना कि परीक्षा में एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा और 90% प्लस लाने से आपको कोई माई का लाल रोक नहीं सकता है। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
यहाँ पे हम देख लेते हैं वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में। जिस क्वेश्चन को हम बताएंगे यह मान करके चलना है कि वह परीक्षा के दृष्टि से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो देखते हैं पहला प्रश्न, अपनी कार या बाइक के पीछे आने वाले वाहनों को देखने के लिए आप किस प्रकार के दर्पण का प्रयोग करेंगे, कारण सहित बताइए तथा बनने वाले प्रतिबिंब वास्तविक होगा या आभासी, ये भी बताना है। जैसे जो हमारा कार होता है ना, चाहे बाइक होता है, जो पीछे के दृश्य देखने के लिए हम दर्पण का प्रयोग करते हैं, किस प्रकार के दर्पण का प्रयोग करते हैं, इसको बता देना है आपको। और यह बताना है कि उस दर्पण में जो प्रतिबिंब बनता है कैसा बनता है, वास्तविक बनता है या आभासी बनता है। बात करते हैं अगले प्रश्न के बारे में। कहता है कि ओम का नियम क्या है, विद्युत परिपथ की सहायता से इसका सत्यापन कैसे करते हैं। आपको ओम का नियम बताना है और ओम के नियम का सत्यापन भी करना है। तो इसी के साथ यदि हम अगले प्रश्न की बात करें तो लेंस की क्षमता से आप क्या समझते हैं। यदि लेंस की क्षमता माइनस दो डायोप्टर हो तो उसकी फोकस दूरी तथा प्रकृति क्या होगी। आपको बताना है कि लेंस की क्षमता क्या है, लेंस की क्षमता से आप क्या समझते हैं। यदि किसी लेंस की क्षमता माइनस दो डायोप्टर हो तो उसकी फोकस दूरी तथा प्रकृति क्या होगी, जो प्रतिबिंब का प्रकृति बनेगा वह क्या होगी, इसको आपको बता देना है। यदि हम अगले प्रश्न की बात करें तो कहता है कि स्पष्ट कीजिए कि तारे टिमटिमाते क्यों हैं। आपको यह बताना है कि तारे टिमटिमाते क्यों हैं। चलिए देख लेते हैं अगला प्रश्न। बात करते हैं अगले प्रश्न की। आप अपने घर में एक पंखा, तीन बल्ब, एक वाटर पंप का मीटर के साथ उचित संयोजन एवं फ्यूज दिखाते हुए परिपथ बनाइए। ठीक है, फ्यूज की जगह एमसीबी माइक्रो सर्किट ब्रेकर लगाने से क्या लाभ होगा, आपको ये भी बताना है। जैसे यहाँ पे कहा है कि एक पंखा, तीन बल्ब, एक वाटर पंप का उचित संयोजन बनाइए। इसी तरह से कुछ भी पूछ सकता है और आपको एक सचित्र बना करके दिखा देना है और ये भी बता देना है कि एमसीबी का, एमसीबी के क्या लाभ हैं। ठीक, यदि अगले प्रश्न की हम बात करें तो विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियमों को लिखिए। इस नियम के सिद्धांत पर आधारित एक डायनेमो का सचित्र कार्यविधि समझाइए। इसको तो आपको कर लेना है। ठीक है, यहाँ पे हम जितने प्रश्न की बात करते हैं सब के सब प्रश्न वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है परीक्षा की दृष्टि से, और एक भी प्रश्न को आपको छोड़ करके नहीं आना है। ठीक है, पूरा घर पर भी इतना ज़्यादा इसको रिवीजन कर लेना है कि परीक्षा में प्रश्न आते ही मारे आप एकदम धुआं धुआं हो जाए। चलिए आगे बात करते हैं।
देख लेते हैं। और यहाँ पे कहता है विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियमों, इस प्रश्न को हमने पीछे अभी कर चुका है, ठीक है, यह प्रश्न डबल हो गया है, ठीक। चलिए देख लेते हैं अगले प्रश्न। यहाँ पे देखिए, किसी प्रिज्म द्वारा श्वेत प्रकाश के वर्ण विक्षेपण का स्पष्ट रेखा चित्र बनाइए। एक रंग के लिए आपतन कोण व विचलन कोण को निरूपित कीजिए। आगे देख लेते हैं। अगला प्रश्न कहता है हमारा कि समांतर क्रम में जोड़े गए प्रतिरोधों के तुल्य प्रतिरोध के लिए व्यंजक ज्ञात कीजिए। समांतर क्रम में जो भी प्रतिरोध जोड़े जाते हैं उसका तुल्य प्रतिरोध का जो फार्मूला है ना, उसी को आपको क्या करना है, निगमन करना है। इसी के साथ यदि हम अगले प्रश्न की बात करें तो कहता है कि पाँच सेमी लंबी वस्तु दस सेमी फोकस दूरी के एक उत्तल लेंस के मुख्य अक्ष के लंबवत बीस सेंटीमीटर दूरी पर रखी है, तो प्रतिबिंब की प्रकृति, स्थिति एवं आकार ज्ञात कीजिए। इस सवाल को आपको कर लेना है। यहाँ पे जो भी हम सवाल दिए हैं यह कोई जरूरी नहीं है किसी तरह से पाँच सेमी दस सेमी इस टाइप के सवाल पूछे जाएंगे, ठीक। और देखिए न्यूमेरिकल का एक वीडियो और आएगा जिसमें आपको प्रैक्टिस कर लेना है सभी न्यूमेरिकल को। चलिए आगे बात करते हैं, देख लेते हैं अगला प्रश्न। एक मोटरसाइकिल के पीछे का दृश्य देखने के लिए पाँच मीटर वक्रता त्रिज्या वाला उत्तल दर्पण लगा है। पीछे से आ रही दूसरी मोटरसाइकिल जो कि पाँच मीटर की दूरी पर है, उसकी प्रतिबिंब की स्थिति, आकार एवं प्रकृति ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो इसको आपको कर लेना है। इसी के साथ यदि हम अगले प्रश्न की बात करें तो विद्युत मोटर का कार्य सिद्धांत क्या है, इसकी इसकी रचना का एक कार्यविधि का चित्र बना करके स्पष्ट व्याख्या कीजिए। आपको बताना है कि विद्युत मोटर का कार्य सिद्धांत क्या है, इसकी रचना रचना करना है और इसका चित्र बना करके पूरा व्याख्या करके आपको बता देना है। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। यहाँ पे देख लें कि प्रतिवर्ती धारा विद्युत जनित का कार्यकारी सिद्धांत क्या है, इसकी रचना एवं कार्यविधि का चित्र बना करके स्पष्ट व्याख्या कीजिए। आपको बताना है प्रतिवर्ती धारा विद्युत जनित का कार्यकारी सिद्धांत और उसको चित्र बना करके एकदम स्पष्ट व्याख्या कर देना है। इसी के साथ यदि हम अगले प्रश्न की बात करें तो किसी अवतल लेंस की फोकस दूरी पंद्रह सेमी है, वस्तु को लेंस से कितनी दूरी पर रखें कि उसका प्रतिबिंब दस सेमी दूरी पर बने, लेंस द्वारा उत्पन्न आवर्धन भी ज्ञात कीजिए। तो इस प्रश्न को आपको विधिवत एकदम कर लेना है। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। यहाँ पे देख लेते हैं कि किसी चार ओम प्रतिरोध से प्रति सेकंड में चार जूल ऊष्मा उत्पन्न हो रहा है, तो प्रतिरोधक के सिरों पर विभवांतर तथा धारा ज्ञात कीजिए। आपको बता देना है कि किसी चार, चार ओम का कोई प्रतिरोध है और प्रति सेकंड में चार सौ जूल ऊष्मा उत्पन्न कर रहा है, तो इसके प्रतिरोध के दोनों सिरों, प्रतिरोध के सिरों पर विभवांतर तथा धारा कितना होगा आपको बता देना है।
चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं। नामांकित आरेख खींचकर किसी विद्युत डायनेमो का सिद्धांत का कार्यविधि स्पष्ट कीजिए। इसमें ब्रुश का क्या कार्य है ये भी आपको बता देना है। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। कहता है निकट दृष्टि दोष से आप क्या समझते हैं, इसे किस तरह से दूर किया जा सकता है स्पष्ट कीजिए और आरेख भी समझाइए। तो देख लीजिए, आपको निकट दृष्टि दोष, दूर दृष्टि दोष और जरा दृष्टि दोष तीनों के निवारण कारण एकदम अच्छे से कंप्लीट कर लेना है। यहाँ पे तो केवल हम एक दिए हैं, लेकिन आपको यहाँ से पूरा का पूरा कंप्लीट कर लेना है। यदि हम अगले प्रश्न की बात करें तो किसी अवतल लेंस की फोकस दूरी 15 सेमी है, वस्तु को लेंस से कितनी दूर पर रखें कि उसका प्रतिबिंब लेंस से 10 सेंटीमीटर दूरी पर बने, लेंस द्वारा उत्पन्न आवर्धन भी ज्ञात। तो यह न्यूमेरिकल का प्रश्न है, इसको भी आपको पूरा का पूरा कंप्लीट कर लेना है। चलिए बात करते हैं आगे। अगला प्रश्न कहता है किसी यल लंबाई तथा ए अनुप्रस्थ प्रतिच्छेद के तार पर प्रतिरोध चार ओम है, इसी पदार्थ के किसी अन्य तार का प्रतिरोध क्या होगा जिसकी लंबाई यल बटे दो तथा अनुप्रस्थ प्रतिच्छेद है, यह प्रतिच्छेद का क्षेत्रफल टू ए हो। इस सवाल को आपको लगा लेना है। इसी के साथ यदि हम अगले प्रश्न की बात करें तो कहता है किसी लंबे तार का व्यास दशमलव पाँच मिमी है तथा प्रतिरोधकता एक दशमलव दस गुणे। यदि हम अगले प्रश्न की बात करें तो किसी लंबे तार का व्यास दशमलव पाँच, ये दशमलव पाँच मिमी मिली। अगले प्रश्न की हम बात करें तो किसी लंबे तार का व्यास दशमलव पाँच मिलीमीटर है तथा प्रतिरोधकता एक दशमलव छः गुणे दस का पावर आठ, प्रतिरोधकता एक दशमलव छः गुणे दस का पावर माइनस आठ मीटर है। दस ओम प्रतिरोधक प्र, दस ओम प्रतिरोध बनाने के लिए कितने लंबे तार की आवश्यकता होगी? यदि इस तार का व्यास दोगुना कर दिया जाए तो प्रतिरोध में क्या अंतर आएगा? चलिए अगले प्रश्न की हम बात करें तो कहता है किसी लंबे तार का व्यास दशमलव पाँच मिलीमीटर है तथा प्रतिरोधकता एक दशमलव छः गुणे दस का पावर माइनस आठ मीटर है। दस ओम प्रतिरोध बनाने के लिए कितने लंबे तार की आवश्यकता होगी? यदि इस तार का व्यास दोगुना कर दिया जाए तो प्रतिरोध में क्या अंतर आएगा? चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। यहाँ पे देख लेते हैं कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण से आप क्या समझते हैं। फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण संबंधी नियमों को लिखिए और विद्युत जनित का सिद्धांत लिखिए। इसको तो आपको पूरा का पूरा कंप्लीट कर लेना है। यदि अगले प्रश्न की बात करें तो एक निकट दृष्टि दोष वाला व्यक्ति 20 सेमी दूर पर स्थित पुस्तक को पढ़ सकता है। पुस्तक को 25 सेंटीमीटर दूर रखकर पढ़ने के लिए उसे कौन सा कितनी फोकस दूरी का लेंस अपने चश्मे में प्रयुक्त करना पड़ेगा।
ठीक है, इसको भी आपको कर लेना है। यदि अगले हम प्रश्न की बात करें तो अगला प्रश्न कहता है, चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान आवेश पर लगने वाला बल किन बातों पर निर्भर करता है? इन बल के लिए आवश्यक सूत्र भी लिखिए, इसको भी कर लेना है आपको। यहाँ पे देखिए हम जितने भी प्रश्न बता रहे हैं ना, सब के सब बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं, इनको तो आपको छोड़ना नहीं है। घर पे बैठ करके पूरा का पूरा किसी तरह से इसको कंप्लीट कर लेना है। ठीक, आगे बात करें तो कह रहा है कि 20, 24 तथा 30 ओम प्रतिरोध वाले तीन तार श्रेणी क्रम और समांतर क्रम में जुड़े हैं। प्रत्येक दशा में तुल्य प्रतिरोध ज्ञात कीजिए। इन सभी ओमों को एक बार श्रेणी क्रम से और एक बार समांतर क्रम से लगा करके बताना है कि इसका तुल्य प्रतिरोध क्या है, किसका कितना है। ठीक, इसी के साथ यदि हम आगे बात करें तो अगला प्रश्न कहता है कि डायनमो क्या है। दृष्ट धारा डायनमो की रचना एवं कार्यविधि का वर्णन कीजिए। दिष्ट धारा एवं प्रतिवर्ती धारा में क्या अंतर है ये भी आप बताइए। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। विद्युत मोटर और जनरेटर में क्या अंतर है? विद्युत मोटर के सिद्धांत का कार्यविधि का सचित्र वर्णन कीजिए। ठीक, और इसका पीडीएफ हम टेलीग्राम लिंक पे दे देते हैं। ठीक है, तो क्या करें आप, टेलीग्राम लिंक पे जा करके पीडीएफ डाउनलोड करें और वहाँ से सभी प्रश्नों को अच्छे से कंप्लीट कर लें। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न कहता है कि सिद्ध कीजिए कि किसी विद्युत बल्ब का सामर्थ्य उसके प्रतिरोध के व्युत्क्रमानुपाती होता है। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। आगे यदि बात करें तो विद्युत चुंबकीय प्रेरण से आपका क्या तात्पर्य है, प्रयोग द्वारा इसे कैसे प्रदर्शित करते हैं, प्रेरित विद्युत धारा की दिशा को निर्धारित करने वाला नियम लिखिए। तो इसको भी आपको पूरा का पूरा कंप्लीट कर लेना है। चलिए देख लें अगले प्रश्न के बारे में। कहता है किसी चालक के प्रतिरोध से आपका क्या तात्पर्य है, यह किन किन कारकों पर निर्भर करता है, ये भी आपको बता देना है। अगले प्रश्न की यदि हम बात करें, यदि आगे हम बात करें तो किसी भी लेंस अथवा किसी भी दर्पण के वस्तु को सभी स्थितियों में रख करके, मतलब जो दर्पण है, जो लेंस है, चाहे दर्पण अवतल हो उत्तल हो, लेंस दर्पण लेंस उत्तल हो चाहे अवतल हो, ठीक है, उनके सभी स्थितियों में वस्तु को जहां जहां रख करके हम प्रतिबिंब बनाते हैं, सभी स्थितियों को किरण आरेख खींच करके अच्छे से कंप्लीट कर लेना है। किसी का भी पूछ सकता है, मेरी बात ध्यान से सुने। किसी भी लेंस अथवा किसी भी दर्पण के वस्तु को सभी स्थितियों में रख करके किरण आरेख खींच करके अभ्यास कर लेना है। कोई भी पूछ सकता है। आपको क्या करना है, जो मतलब दर्पण और लेंस चाहे दर्पण हो चाहे लेंस हो, चाहे कोई भी दर्पण हो चाहे कोई भी लेंस हो, इसके सभी स्थितियों में वस्तु को रख करके प्रतिबिंब बनाना सीख लेना है। कुछ भी इसमें से पूछ सकता है। इसी के साथ आपको क्या करना है कि फ्लेमिंग के दाएं हाथ और बाएं हाथ का नियम भी कंप्लीट कर लेना है, ठीक है। तो एक काम करेंगे, हमने जितने भी प्रश्न के बारे में डिस्कशन किया है, ठीक है, विज्ञान के सभी वीडियो को आप अच्छे से देख लें और जो भी आपके फ्रेंड दोस्त जो भी हैं उनको बता दें कि काम करें, इन प्रश्नों को तो आपको कंप्लीट कर लेना है। अलग से आप कंप्लीट कर लेते हैं और तो और अच्छी बात है, लेकिन इन प्रश्नों को तो एकदम हंड्रेड परसेंट आपको क्लियर कर लेना है और परीक्षा के दृष्टि से यह रामबाण सिद्ध होने वाला है। तो आप क्या करें, जो भी आपके दोस्त हैं उनको बताएं, सब्सक्राइब करने को बोलें। और देखिए, जैसे आप सब्सक्राइब करते हैं चैनल को, लाइक करते हैं, तो हमारी मोटिवेशनल और ज़्यादा बढ़ती है, हम वीडियो और बनाते हैं। तो बस आपसे कुछ नहीं चाहिए, आप केवल वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सही बच्चों तक पहुंचाएं। तो इसी के साथ thanks for watching top ten one.